राच्री से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकेन पे क्लिक कीजिए क् thời रचना में के लिए अच्सक्राइब कि गगाया, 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 कि कर दोי दो कर दो टूपकुलू। हाँ, हलो, सुनो तो, तुम आरे हो रहा? को कि मेंटा, की यहीं हो पुक्षके egas dzięki kya बुक्षक falan communist जिए पुस्दूर्य करने वे आप इस दिशा में जा रही थी और अभी आप मेरे साथ चल पड़ी बुक्षश कर्या है, तो तुम उस दिशा में जा रहे है, तो इस दिशा में क्या कर रहा हो इतने यह मेरे पास बहुत कम है तुझे जाना अमेरिका इतनी दूरी और इतनी चोटी थी बेतर है तुम मुझे दे बाबू जी के कोट का कल फैसला भी है और वकील को जुबान दी है मैं नहीं तो तू जबान की बोली लगा लगा छोट का चरीम नहीं लगा रहा है तू यह कूंँ फे घरा थो समझ नहीं रहा बात को उपड़ बोल रहा है तु शिक्षक देश का अरे तकलीम मैं उठाओ पैसा में कटा करो ग्रेट तू हो गया अरे ग्रेट फूल रहा हूँ तू तू ग्रेट हुआ मैं को नुआ फूल यह मेरे परिबार के रक्षा और उसकी जीत की फीज तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो नहीं बलके मैं माफी चाहता हूँ कि कल कोट का फैसला है और मैं फीज आपको आज दे रहा हूँ मास्तर जी ने मेरे बच्चों को भी पढ़ाया है गुरु दक्षिना देने का आप भागी तो मिलने दो अफसोस की बात तो यह है कि तुमारा ख़डूज जीजा तुमारे घर में रहकर तुमारे पिताजी के खिलाफ केस लट रहा है आज देखतो मैं खामोश रहा लेकिन आप मैं चूपणाने वाला नहीं हूँ ये जीजू हम दोनों के पिताजी के खिलाफ कोट में केस के से लट सकते है नहीं अपने ससुर के खिलाफ रणने को इनको शरम नहीं आती मैं क्या करूं वो मेरी सुनते थोड़ी है चालिस साल बाबुजी ने स्कूल के अंदर पड़ाय लिखाया कितनी इजट है उनकी समाज में ना पेंचन न ग्रजुटी और नय के लिए संदर्ज और उपर से तुम मुझे भीश्म फिता में बना दिया बाबुजी वो कैसे दरसल जीत मैं आप ही की चाहता हूं लेकि लड़ना स्कूल के तरह से पड़ रहा है प्रफेशनल एफिक्स जिसकी शिक्षा मैंने आप ही चुपाई थी यह कैसे भूल सकता हूं और ये भी कैसे भूल सकता हूं कि 20 साल पहले जब इस स्कूल को लेगल एडवाइजर की जरूरती तो इस पोस्ट के लिए आप ही ने मुझे चुना था और अपनी बेटी के लिए भी मुझे तुमसे कोई शिकायत नहीं है विनायत तुम अपना फर्ज निभाओ मैं अपना फर्ज निभा रहा हूं तो बाबुजी दीबक को भी संधा है यह ने से बात को ना समझ है तुम्हारे अंदर के महा पुरुज को समझ नहीं बारा है पुत्तम भाई आप बॉम पे बैठे हैं बॉम मैं जगे की बात कर रहा हूं जमीन के भाव जो है जमीन के बहुत बढ़ रहे हैं बाई वो सब मालूम है आपको यह बता यह कि आज की तारीख में उस घर का दाम क्या होगा पंद्रा करोड क्या क्या पंद्रा करोड जितनी जल्दी हो सके घर बेच दीजे वर्णा म्यूनिसिपैलिटी वाले का कोई भरोसा नहीं रस्ता चोड़ा करेंगे फ्लाइवर बनाएंगे तो दाम जो है वो ठुस करके गिर रहेंगे हम वो घर पिछकी रहेंगे भाईया चाए संत्रे का चूस प्यार की टंकी ओर फ्लो हो रही है काम की बाते करो ना तुम्हें पैसे से अलर्जी है नहीं क्यों तुम्हें हमारे पती बेवकूफ लगते हैं मेरे लगने से क्या होता है क्रिपलानी क्रिपलानी क्रिपया घर के घर बेचने की बाद दुबारा मत करना क्रिपलानी बहुत अच्छी किमत दे रहा है बाबू जी ने इस घर की नि नहीं, खोन पसीने से खड़ा हुआ है, ये, ये कमरा जहां पर हम लोग ये सब बाते कर रहे हैं, ये कभी maternity room हुआ करता था, यहीं पर हम सब पैदा हुए, मा ने यहीं नूरिया सुनाई, जब भी मैं यहां सोता हूँ, बड़ी मीठी नीन आती है, मेरे लिए घर अन्मोर है मैं इसको किसी कीमत में नहीं बेश सकता मालविय मेमोरियल हाइ स्कूल के प्रिंसिपल, श्री उंकारनाच जी ने अपनी रिटायर्मेंट के 6 साल पहले एक लाइबरेरी बनवाई, ये कम विद्यार्थियों के हित में था, लेकिन स्कूल कमिटी के फैसले की रह देखे बगैर, उन्होंने ये लाइबरेरी और स्कूल को 20 लाग का नुकसान उठाना पड़ा, इस नुकसान की भरपाई करने के लिए स्कूल कमिटी ने श्री उंकारनाच जी की 6 साल तक की 89 आए, आज तक की पेंशन और प्राविडेंट फंड, पुल मिला कि जो रकम आज की तारिक में ब्यास सही 10 लाग होती है, स्क और स्कूल की तरफ से जो 10 लाग रुपे मांग रहे हैं, वो देना सच मुछ नामुम्किन है, लेकिन कोई स्कूल कमिटी किसी शिक्षक को उसकी मा सीकाय, पेंशन और प्राविडेंट फंड से वंचित नहीं रख सकती, माफ कीजिए, यूराउनर, आप खाली किला से पानी पलाने की बात कर रही है, स्कूल कमेटी के कानून तोड़ने के जुर्म में, उल्टा शिर ओंकार नाजी को हमारी नुकसान भरपाई करनी चाहिए, कम से कम 25 लाग, क्योंकि सारे पैसे लाइबरेरी में उड़ाने के बा पैसा नहीं तो ना सही, पैन की जगाद पैंसिल इस नया इस स्कूल को उतनी ही खीमत की कुछ प्रॉपर्टी देनी पड़ेगी, ये अदालत का फैसला है स्कूल के पास क्या प्रॉपर्टी हो सकती है जजज साभ, कूर्षियां, केबल, ब्राइबर्ट्स, शॉक्स, चाहिए? बलो बलो हाँ, जजज साभ स्कूल के पास एक बस है, अगर इनको मंजूर हो तो बस ले सकते हैं, बस चाहिए पुले पुले बस देंगे ये कैसा ने आया है अले चाहिए एक हाथी लेकिन हाथी नहीं है तो क्या हाथी के बजन के चूहे देंगे ये अजीब है ना ये काम दंदे के लिए बस दे रहे है ये वो बस दे रहे है जो चलती है I'm confused कुछ अदालत का फैसला मुझे पागल की हसी जैसा लगता है जैसे पागल हमारी तरफ जेके हसता है और हमें मालूम होता है इसकी हसी का कोई मतलब नहीं सालों साल कोट में चपलें गिसने के बाद और इतना सारा रुपिया लगाने के बाद हमारे हाथ के आया एक बस बस तु तु प्लेट की बात करने, जो सामने पड़ी है, यह ने, यह, यह, मानने मैंने बस बेची और मुझे पाश्ट लाख रुपए मिले, इस में से एक लाखर रुपह फिर से मैंने तुझे दीए, एक लाखर रुपए मैंने वकील को दिए, अब तेरे बंते हैं, अगर तुने ब क्या प्रेपर में इस्टाहार देना पड़ेगा अरे इतना बड़ा केस थोड़े था के एखवार में जीत का इस्टाहार देना पड़े ने मैं केस की बात नू कर रहा हूँ मैं बस की बात कर रहा हूँ इस्टाहर देंगे बस भिखेगी तो पैसे आएंगे ना और लगे हाथ तीन हिस्सो में बढ़ जाएंगे कभी कभी सोचता हूँ कि देवी देवताओं की तरह मिले तीन-तीन हाथ पैर होते एक आख यहाँ, एक हाथ यहाँ, एक टांग वहाँ, तो बांटने में असानी होती है तुम्हारे वो फरनीचर वाले बिजनस का क्या हुआ? बाबुजी सुना आजकल ठेकेदार लोग बगर पर्मिशन लिए पेड़ काटने लगें बात समझ में नहीं आई मेरे उसके पहले जूनियर कॉलेज में पढ़ाने जाते थे, वो भी छोड़ दी वो दो, आप तो जानते ही हैं न, ये लोग तनखा देते थे हाथ में 7000 रुपे और दस्तकत करवाते थे 15000 पर, और जब मैंने तकरार की तो उन्होंने करार कैंसल कर दिया जी अब तुम्हें एक और इम्तहान देना है राजश्रिक रुट जिवा, देखना है रहे, वो नहीं, ये, ये नीचे रूट पर्मिट सोना वड़े से रतना कर चौप तब ये किसलिए? बस के लिए पर बाबुजी मुझे इस बिजनस के बारे में कुछ पता ही नहीं है पानी में गिरोगे तो तैर ना सीख जाओगे देखो मेरी बात मानो बस को बेचो नहीं बस को चलाओ थोड़ी आमदनी, थोड़ी लोगों की सुविदा और फिर अपने हिसाब से मुझे लगता है ये काम तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा आप कहते हैं तो ठीक है देखे एक बस के अंदर 60 सीटे होती है और नहीं अबर एक सीट का होता है कंसे कंदर 10 सु रुपया तो उससाब से अगर बस पुरी हाउस भूल होगी अगर चैसो रुपया हो गया तो उससाब से पूरे दिंके अंदर अगर चैसो रुपय कमाया थाफ्टे बर में 25 रुपय तो चक्कर चलाई लिया तो हथे पर में 25 रुपय चकर जाल गए तो साल भर के अंदर एक बस का जोगाड़ वह ता कम से कं 12 लाग रुपया तो एक बस का ही बारा लाग का चकर जागे तो पासाथ बस तो में यू डाल लूँगा तब तो लाग रुपे का हिजाब की ता पुझेगा बईया एक एक बात बता मुटा मुटा संजा गणित्र पफना हिजाब की ठीक नहीं था ना अज़ अज़ समझे के करोड़ उर्पे का भोल जो गाड़े जब लेजाख अब्संकर बतानाश बदेड़ आरे अवयर्ट रुपे का अघड बद्राइख अठी अड़ेत्य मेला ने पर डेख तु क्या बार्टम अटेक अट बसल्फे पागे पा मज़ा आगया मज़ा आगया देख नरसरी से पेड़ पोजा खरीद के नहीं ले जाने है बस ले जानी है आगे चलिए यही बस है यह गाड़ी है कबुत्रों की जाड़ी और इसे इतना बेल से क्यों सजा रखा है जिंगा लाला हूँ की शादी की वारात निकल रही है क्या यह वो बस नहीं हो सकती दीपक आप प्रिंसिपल साब को फोल लगाओ देखो एक यह वही बस है जो विनायक अग्रवाल ने आपको देने को बोला है दो प्रिंसिपल साब आज छुटी पर हैं तीन आप जल्दी से यहां साइन कीजिए और चार मास पीटी मास पीटी करवारें आप बच्चों से कितना गिनवाएंगे कितना गिनवाए था तुने साल का दस बारा लाख इसे भंगार में भी बेचू तो लाख क्या काच की चूड़िया भी नहीं खरीट पाऊंगा मा के लिए जेग भी कुछ भी नहीं यह उससे कुछ तो होना अच्छा है ना अच्छा है क्या अच्छा है अच्छा है आपनी जीजू आप समझमें आया ने के बाद भी वो जीजू इतना मुस्कुरा क्यों रहा था ये सौक तेरे जीजू का क्या घर के पागल हो जाए तेल का क्या करूं अपने सर पर लो यह खोपरे की काड़ी पर आई अपने घर में अधना सुरोने से पढ़े जी जुने धंदे की नम कि इतने सोने का तो मैं दस हजारी दे सकता हूं अच्छा तेरा दस तेरा अरे एक बार बोला ना दस आच्छा तेरा इतने में हो जाएगा ना नहीं तेरा मेरा कम ज्यादा के बात नहीं है पर वाला बचा है आँ लाओ पाइली पैसंजर के भीड में निकाल दूँगा इनका मैं करदा चुगा दूँगा लाओ बचा लेना बालिक हाँ चला आजा भी मामो मैंने पापा से बस के लिए एक नाम पुछा उन्होंने का चल मेरे पापा ने भी कहा चल एक बात समझ में नहीं आती बाबुजी यह दोनों बार बार तरा तरा से मेरी बेज़ती क्यों करते रहते हैं उनके चल को छोड़ तू अपनी अकल से चला-चल सुपब मिल गया ना काम्याभी का रास्ता उन दोनों ने कहा चल आपने कहा चला-चल तो बस का नाम आज से चल चला-चल अच्छा है सब के चेरे खेले हुए है आपका मूख क्यों लटका हुआ है तरह कि बाई की बश शुरू हुई है सरा खुश रही हैं ना तरह भाई की बस शुरू हो रही है तो यम ना चूट कर दो कर रहा हुआ यहां क्यों कर रहा हुआ तो यू टेंड को मसका मारते हैं तो यह नारियल उससे फुड़वा देते हैं अच्छा मतलब कि इस जद देने से संतुष तो जाएंगे आराम से भूलना मी नारियल ब्रोकर दम क्यों सूख रहा है दम लगा कर फोड़ दो नारियल तुम भी परिवार का हिसा हो हुआ है नारियल ब्रोकर जै भजरेंगे भालीट कर दो दो दिन की है सिंब गारी खत्म ना हो जाए कहानी बस में कर लो पस में कर लो आनी चारी है जवानी कर दो दॉन सेपस्ते के लिए जवानी बसंदी बसानी चारी आंडी हैं फेर आथ तेरी रात है, मुझे को कैसी परवाया रो बस चो मेरे साथ है दो दिन की है सिंद गारी, खत्म नहो जाए कहानी बस में खड़ लो, बस में खड़ लो, आनी जानी है जवानी Don't say bus, Baba, don't say bus बनाचो, don't say bus गाओ, don't say bus जुभो, don't say bus बुंदुनाओ, don't say bus दो दिन की है सिंद गारी, खत्म नहो जाए कहानी बस में खड़ लो, बस में खड़ लो, आनी जानी है जवानी Don't say bus, don't say bus, don't say bus च्रेप में होंके, डॉलर पाउंड पैर ना होंगे, on the ground लाइप में होगा, पन ही पन कारों में, सिकों का साउंड दो दिन की है सिंद गारी, खत्म नहो जाए कहानी बस में खड़ लो, बस में खड़ लो, आनी जानी है जवानी Don't say bus, don't say bus आग, खालो, खालो आग, खालो आग T मैं पिसित क्यांब कि रुष् Singing कि झाि छो कि आप कि आप कि अरी अरी को सय से लजाएंग तो से लुड़ार, पाले कि यि घर हुड़ार, जया है? जड है, मैं उम है, मैं ऑंगे रहते हैं ते लाएंगे में पाले को पालने है हमें पाले को बढ़। झाल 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 मेरा पास्पूर झाल तुझे तुम्हें को ते कि मौत मारूं का क्या हो गया कि मुझे कुछ बोला ना तो चीती की तरा मसल दूँगा तुम नहीं या मैं नहीं पर मैं घयको नहीं तू ही नहीं और तू भी क्यों नहीं तू मेरे दोस्ट है इसकी एसी किता सी आएएएए आएए अब आपके गिछ दर ले जारा कौनसे गहर से गाड़ी चला हुना है है अज्ट अज्ट आए है करते हैं है अजय है अजय करने नारे भवहिजा दोची में क्या है अब अब सुन्दार शुन जांग इस तो सब पूछ रहे गाड़ी हाँ से चलाम साब हैपी वैलेंटाइन डे हैपी वैलेंटाइन अब ए गाड़ी हाटा तुपहले क्या बायको वाइप सारी गल्फरेंड सब थी कि न अरे बार बच्चों को पूछ यार मेरे बाल पक गया प इसे निकालूंगा वह गाड़ी निट्रोल में अरे तो फर्स दाल आजा निकल जाए यहां से अरे लेकिन वो अब क्या हो गया साइब यह दोस्त है ना उसका पासपोर्ट चुआ खागे अरे उसमें पब्लिक का क्या दोश्य तू गाड़ी हाटा अरे लेकिन मैं क्या करू मैं सुन्दर हो हाँ किसने बोला आपको मेरे बाब बोलती है अच्छा ठीक है जो भी दूप बहुत पढ़ रही है आपका मूह आपका मुह आपका मुझा हो जहां प्लिक करती है यहां हो गया वह इस्पेक्टर शाब भड़ा करे यह लिवर दे मुझे चूए का लिवर कु अप्लिकेशन्स हैं ड्राइवर कंडुक्टर की पोस्ट के लिए दो आदमी की पोस्ट के लिए इतनी अप्लिकेशन्स ज्यादा नहीं अपने देश की आबादी के पर्पोरेशन में है पर्पोर्शन हां वई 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 भी पिर मैं सूचता हूं कि इतनी लोगों में दो आदमी के से लेक्ट करना बड़ा मुश्किल कहां हैं अरे इने बहुत सिंपल है इजी है जो हमें दस अजार देगा हम उ विमानदारी से आप तो बहुत दून निकल गए थांबा थांबा विंतिया है पगार नहीं डिपोजिट डिपोजिट वो भी बहुत गलत सिस्टम है अच्छा गरिबों के साथ बहुत बुरा हो रहा आज भी उनकी मिले तोड़ दी आती है वहां पर पब बना दिये जाते हैं और ऐसे में मैं उनसे पैसे लूँ कुछ क्यूंकि तुने एक बहुत बढ़ा गुनाह किया यहां पैदा होने का हम सब करते हैं ये कश्टर्ड है बिजनेस का कमेन कस्टर्ब अरे मैं मैं कंगी कर रहा हु तुझों क्यूं गर रहा है यार मैं सुश्टाओ कैसे भी करके हम लोग अपना बिजनस बढ़ाएं जी आगे बढ़ाएंगे बिजनस जोरदार शुरुवात हुई आपकी है अच्छा मेरा सुझाव है हालकि मेरा सुझाव तुमारे लिए बिने टेकट का स्टैंप पेपर नहीं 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 तो फिर मेरी बात शुना देखो तुमको इस अच्छा का इंतिजाम किया दोनों को काम पर रख लो क्या हूं क्या कर रहे हैं नहीं उसके विस्टार का लॉज हो गया कौन है को यह लूज रेक्स्तान की सब्कों पर 20 साल का एक्सपीरियंट आर्मी में भी काम किया है कडी नजर फूर्टिला दिमाग लोफेश जैसे अपने स्कूल के पुराने चैपडासी का बेटा है बाबुजी ने गनेट पनाई इसको अच्छा खासा नाम है हाम है हारिला गुड और ओफिस का काम सबालने के लिए मैं हूं जिंदा अभी तक इसलिए मेरे पेट पे लात और दिमाग में घूसा मत मारिये प्लीज ओके त हूं अखिर मिलका इस अच्छा पाला गारा थे नियुगा आट यृप अच्छा अच्छा इंद लिए आखिर्या है अच्छा पाल्ट को फॉला पर्टकॉ कुछ एक लेला है क्या चल रही है जास्ते बेंडी जी नमस्टे एक लेल देड़ी चलो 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 बचे आराम से स्कूल आया जाय करेंगे यह भाई साब जो खड़े है वो भी आराम से वाफिस पहुच आगे पुजारी जी भी दुनिया अभर का पुजा पाट किया करेंगे अपनी बस क्या चलिये कई जिंदीगियां सबर जाएंगे बिल्कुल सच्छ पाभूजी ने ठीक हाथा यह का मुझे बहुत बड़ी आला तो खुश है ना मैं भी बहुत खुश हूँ लुबसागे अजय तक्सी पड़ बढ़ेगा नी बड़ी अरे ने नी मैं बस तक पचाता ना आप लोग वो टैक्सी से में बढ़ी को आई बैटी टिके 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 इस जेम्स बोंड के क्या कहने यार अब वयिजी व हैं अब एकित थार टावों में वें और भी पाहला हूँ प्रुशन के तुन strong iag 20 देन खड़ा है वो तू निकल लिए सिदह अच्छ टिकेट के लिए इतना लंबा क्यों बढ़िया है लगे रहो भाई लगे रहो लाइन में अहां क्या बात है लगता है पहले दिन बसने बिजनस टॉप गेर में डाल दिया लगे रहो आपका नाप रतनाकर चौक तक एक भी बसने आती थी हमारे लाके के लोगों को बहुत रहत तुक वाड़ी से रतना कर्चोक आप का लिए एक टिकेट काड़ने के लिए पूरा हम पेपल लिख भारा है तुकों समझता अपने अपने भारत सरकार यह भाई नेताओं की बराबरी मत कनना वो घर में पेट चड़ागे बैठे है और हमें अपने घर पर चट चड़ाना है अपने किसी काम किने भाई अपनी चलेगे सिर्फ लंदागीरी अरे धन्दाई तो कर रहा हूं बैट की सिस्टम से अरे यार आजकल हर बड़े धन्दे वाले कंसेशन दे रहे हैं अच्छा कम से कम देश को चमकाने वाले लोगों को तो कंसेशन देना पड़ेगा न स्टू इतनों कतार में खड़े मार मार के तार तार कर देंगे तुझे आप अपना उड़ास पत्र आइमिन पजान पत्र लाई हैं नहीं क्योंकि मैं प्रिंटिंग प्रस में आप्रिंटिस हों देखिए मैटम यह हमारे मालिक चुईंगम की तरह सौफ्ट है इन्हें चवाने की को इसको नाम सुदर है तो आपने मेरी तरफ देखा क्यों अरे आपको देखने से पहले मैं इससे बाद इसको देखके मैंने आपको देखा ना मैं उससे पहले आपसे बात कर रहा था खबाद दार जो मेरी तरफ आख उठा के देखा तो अच्छा हुआ आपने मेरी आखे खोल दी अब मैं आपकी तरफ देखूंगा ही नहीं अब आप जाहिए नो स्टुडेंट नो कंसेशन जाहिए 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 चिलाने की कोई जरूत नहीं है तुम्हारे मालिक ने नई स्कीम खोली थी इसलिए आई थी कोई भीक मांगने नहीं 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 रईस मदारी के बंदर से भी ज्यादा उचलते हैं तुम्हारे यार अरे यह इनके काम की लेगन है चलो तुम्हारे मैं कलक्शन के पष़े लाता है फुर भड़ा बरता है दो मिन टूख़़ए अ अरे बसंती लाल हां आज की कमाई कितनी हुई अ बस भरी थी पर ज्यादा तो बुड़े बच्चे मिल्टरी वाले सब कंसेशन कुछ खास नहीं तो डेड़ दो ढ़ाई थाड़े तीन अजाज जो हो गया वो दे दो हां जो है जो है जो भी है बस का काम तो शुरू हो मैं ट तो तो ड़ फोड के बिल्ट डालेंगे जीतनी है आपकी रोजी है न भाया यह हम दोनों की रोजी है ने ने आप गलत समझ रहे हैं यह तो क्या है ने कि आज पहला दिन था तो मैं टेक्सी में से बैट कर बस को देख रहा था लेकिन गल्से से नहीं करूँगा यह तो इस अपर देखिया ने तो आप गिर गए तो आप गिर गए कई पूरी हट जाती तो आप गिर जाती तो आप गिर गए तो आप कितने गिर गए होते हैं अब दोनों भी तू रट जो मेरी ने जिनों से अच्छा यह लीजे यह लीजे अब हम आपसे पंगानी लेंगे यह लीजे ठीक है बेबकुर्व समय रखाए क्या है अब इनको हमसे क्या तकलिफ है यह लाए पुरतुल ने तुल ने नहीं कहा तकलीफ है अब अब बॉर्णि घुट मोर्निंग गुट मोर्निंग अमारे मुसाफिरों को कोई आसुविदा कोई कश्ट कोई तकलीफ मालिक हर आदमी किसी को कैसे तकलीफ होगी सब खुश है आप देखे ना मैंने हर आदमी को कंदेशन नहीं बोला था मेरी बात है बुदर कि टिकित उदर जा के गाट उदर उदर आयो यह जो सज्जन आपके सामने खड़े हुए है यह बसके मालिक है यह ही रहे है आप लोग इनकी जट्टी ले उठिये इनने बैठने दीजे उठिये उठिये उठि आप लोगों का समाधान ही हमारा सुख है हमारा यह लक्षे है कि आपका सफर एकदम स्मूथ हो जैसे मू में मक्खान मक्खान में मक्खी आगई आप एक मिन दलवाई रहे अरे टायर रहे रस्ते पुरान है तो हम लोग क्या करें अपने मालिक से कहो टींग मानने के लिए और एक बार मूख खोला तो नकली दात गिरा देगी पबलिक इतनी सुविदा हम लोग किसी को नहीं देतें क्या गारंटी है हमें हमारा पैसे अपिस लेगाई पाज में अरे पैसे लेता हो मरमत क्यों नहीं करा आप भाई हो कर तंद तुझे कंसेशन मिला है तू मुह मत खोल अरे इसकी मरमत करो तो चोड़ने का नहीं बेग्रेट ड्राइवर अरे उसमें हवाने यह उसमें भी अरे इससे तो बाल गारी अच्छी थी देखो हमेशा गिराएक राजज होते हैं बिल्कुल सही होते हैं लेकिन आज हम लोग भी गलत नहीं है एक मौगा दो हम लोग नहीं जोड़ सकते इस पापा इस लेटल बीजी मतलब स्कूल की चुट्टी चुट्टी ने कल मामा खूद आएंगे अपनी बस से भांजो को स्कूल छोड़ने के लिए येस दोंट माइन मामू लेकिन आपकी खटारा बस देखके हैं ना सब लोग हमें चिडाते हैं वो तो अलग बात है बात में कभी नहीं आएंगे यह तिरी बेटी क्या बोल रही है अब यह क्या बोल रहा है अब है सब खत्म हो गया है कुछ ठीक नहीं है इस सामने देखने के एक्टिंग कर रहा होता है और उपर इसकी नजर आस्मान की तरफ देख रही होती है सब दंदा चौपट बस गयराज में अरे लेकिन हुआ क्या मुद्दे की बात करने अरे बस ने दुकान उड़ा दी औरे तिरी तु अरे वो तो अच्छा हुआ कि दुकांदार ये कनने चला गया नहीं तो दुकांदार तो जाता ही जाता साथ में हमारा धंदा हमेशा के आपके ड्राइवर ने मेरे दुकान कुछ डाली बरबाद कर डला साथ साल का पसी ना बह गया मेरी चोटी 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 कट गई अब बच्चिया उनको ने वाला कौन अकिलाएगा जी अरे तुम तो कंफ्यूज हो रहे हो तुम आदमियों के पैसा मा तुमारी दुकान गई की बीबी अच्छा सुनो सुनो तुमारा पैसे का नुकसान हो गया ना तुमारा पैसे का भरपाई करके देगा ना बाद में आ आप पर कौन भरोसा करेंगा जी अरे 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 इसको समझाओ आप यह सब क्या हो रहा है यह घर है की कोट का चेरी रात में भी केस चालू है लगे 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 तो प्रेमेंट पर इसकी मैं पसंती लाल को देखता हूं यहां बैटकर आराम फर्मा रहा है पाहार परबत पर गाड़ी चलाते समय एकदब मक्हन की तरह गाड़ी चलाता है और सड़कों पर के तरी चेश्में पर मक्हां बढ़ आती है यह गुरू चोटा-मोटा देखो आपको अंगरीजी के सब मुलक्ष्णाते हां आते है यह पटका मरोगा अखीच के सिदा पैतिस सिदा का तुन्हें जूता मारा है हात मद बान तूप बात करता है आइदश तुन्हें लागी अगर सी शुरू कर इसी महिन से तू चुपका ज़र और तू सून भई और जाते बाल्टी से, आइंदा तुने कभी ना अगर, किसी मूर्ख आदमी को समझाना और किसी मरे हुए आदमी को बोली खलाना एक बड़ाबर है, निकाल दे लो करी से, दूसरा डिपोजिट रखके नए ड्राइबर रख लेंगे, इमोशन से मत खेल, अरे ऐसा नहीं कर सक भूल गपला किया, कोई गलत चाल बाजी की, तो याद रखना हुए, मैं चान से माड़ा लूँ आ सब को, सब्सक्राइब, पहने दो समझे, वह वहाँ पर अभी, दो, दो ड्राइवर, सो ही सुबा, उठे ही नहीं, याद रखना, नमस्ते, हाँ जोड का उल्लूमत बनाना समझा, आगे ये अकल, सुनो सालो ये तुम दोनों के लिए था, सालो बस बेच के दीपक को कसाई का काम देंगे, और उसको कसाई गंडा सा, हम गिफ्ट करेंगे, अरे भाई साब, आप लोग कंसेशन के लिए आये क्या, आजकल यहां मिलना बंद हो गया है, नहीं नहीं ब बस तो पुरानी है, क्यों? मालिक तो नहीं नहीं हो. तो? इसलिए गजंदर सिंग को नहीं जानते हैं गजंदर सिंग को ओन है? एबई, एम्यू के सेक्रेट्री है ऐख्यल भारतियम मजदोरियों यान कि तो सिंग साब क्या आदमें हैं हम लोग तो मैं क्या कारू तुम ने हमारे जाए नंस से मारने की धमकी दी एक को नहीं दो को दिये तो लगता है सिंग साब को खुद हिस आकर टुमसे मिलना पड़ेगा हा बोलो शको कौष तरह रहा है सिंग साब वो गजंदर आप बोलो यह क्या नाठक लगा रखा एक बात बताओ भाई यह का सब्जी मंडी है जिसको देखो सर उठाए चला आता है दो किलो यह देना चार किलो मुरी देना अरे क्या लगा रखाए शरम करें सरम काम के न धंदे के न पाए सामें ट कड़कर बात नहीं करनी चाहिए थी यूनियन के आद्मियों से पानी में रहके मगर मच से बैर क्यों लेते हो वो तुम्हारे बस के रूट पर मुसिप्तें खड़ी कर देंगे तुम्हें लोगों से प्यार से काम लेना सीखना चाहिए हाथ मारने को उठे तो भी पुछका प्यार हो गाली देने का मन करें तो जबान पर शेहद लगा कर बोलो लोगों को इजजट दो उन्हें अच्छा लगता है हमारा क्या जाता है कजेदर भईया जिन्दाबाद तुम्हें लोगों से प्यार से काम लेना सीखना चाहिए प्रडाम महोदे आप ही गजंदर भईया है कहिए तुम्हें ने उस बिचारे ड्रैवर बसंतिलाल को जान से मानने के धमकी दिया जिन ही आवेश में बोलने मातर की चेस्टा की थी प्रण तुम्हें अपने आवेश के लिए च्छमा प्रारती हों लेकिन चालक को बेईज़र करने का जो विचारा घरीब मजदूर है उसका लाइसेंस आपको किस ने दिया अगर शमा से भी संतोश या शानती नहीं है तो मैं आपके वान चालक के चरणों को पर्श करके उनके आवेश को संतुष्ट करने को तयार हूं और वैसे मैं आपके महान वक्तितों के सामने नतमस तक हूँ देखो मैं तुम्हें या डराने धमकाने नहीं आया हूँ सिर्फ समझाने आया हूँ आज का मजदूर मजबूर नहीं है मजदूर पर मालिक के मनमानी वो यूग ही बीद गया भीया अगर यकीन नहीं आता और आजमाना चाहते हो तो दोबारा ऐसे कोई हरकत करके देखो लेकिन एक बात याद रखना शुरू ये खेल हमेशा तुम मालिक लोग करोगे लेकिन अंत में जीत हमेशा हम मजदूर भाईयों की होगे समझे आया है जी बिल्कुर बिल्कुर प्रभू आप और आपके साथी धन्य है हम नगन्य है आपने हमारे ग्यान चक्षु खोल दिये गजंदर भाईया जिदावाद खयाल रखने है इन मजदूरूं को कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो किसे बसंति लाल जी को एक बार में खास खबर कुछ नाश्टा करेंगे आप आपके लिए कुछ मगवाओं मैं रश्यन सेंडविच उत्तपा यह बस आपकी है आप अपनी पत्नी और बच्चों का लेकर घुमो ना इसमें महेंगा पड़ेगा नहीं में भाड़ा नहीं लूँगा आपसे देखिए मेरी पत्तिया मेरी रही नहीं मुझको तलाग देखोर से किसी और के साथ शादी कर लिए अगर उस पत्री को मैं इस बस में घुमाऊंगा तो उसका लेटेस पत्ति मेरे को बहुत कुछ ती की तरह अपने परिवारा को घुमाई है ना आप ही की बस है यह माबाप के अलाव कोई नहीं है दुनिया मेरा मालिक है तो आपकी बस अच्छी है लेकिन अनाथ होने का खत्रा नहीं ले सकता मालिक आप लश्टा करेंगे कुछ आपके लिए मंगवाओ मैं घर से आपके लिए खान यह माकस काओं यह मंज्दूर होकर माकस के बारए में आपने नी सूना नए नए माकस के बारह में सूना है वह जो स्कुल में इम्तचे पर्चे परची आ जो मिलते हैं और वही ना अख़बार चेश्व में से चिपकाए फिरते है और कित्र barely अर्ट बौलोए या जासे गु स्कॉच है औरिजनल अच्छ आप सोड़े के साथ लेंगे या कोल्ड रिंग के साथ है नहीं प्लेन प्लेन नीट डारेक्ट आइस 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 बीबी अभी देखिए उत्तम भाई इस एरिया के जमीन के भाव जो है वो जल्दी बहुत तेजी से गिर रहे हैं हाँ लेकिन मैं आपको अभी भी वही कीमत देने को तयार हूँ जिसका मैंने आपको प्रॉमिस किया है और भाई ये तो अच्छी बात है नहीं वो हो जाएगा डॉंट पूरी इस वे आप लोग जल्दी से सोचके बताईए सोचना क्या है उसमें थोड़े दिनों में हो जाए जबता जीजू मालिक यह आपके जीजू है हाँ बसंतिनल को बलालो तुम लोग को रोज को आने जाने का प्रभममस और कर लालता हूं आई जीजू नमस्ते मेरा मूं के रेड सिगनल है जो मेरा मूं देखते खड़े हो गया आप आर सी सी एल डिल निकालो जल्दी कल रात क को दिखाया था ने मैंने आप टाइम क्या हुआ था नौ बजे था रात को बस आज बजी निकली स्टैंस अरे भूलके याप व इस्त्री वाले जगडा करें अंडर्वर में घूमरे थे खड़े खड़े डोंट तॉक इन बिट्विन आवर लिंक विल भी ब्रोकन ओके और म इसका मतलब बस ओवर लोड है एक्स्क्यूज मी इससे दुगने लोग बस इस्टाप पे छोड़ के आए है क्योंकि इस रूट पे एक ही बस चलती है लोग चलती बस में अंदर कूते हैं देन बाट वी विल डू इस बस का ताइम तेब आर्टियों को भेजा था ताइम पर पैच भी नहीं लगा हुआ है देखो कैसा चमक रहा है लुक्सी बॉच फर्स्टेट बॉक्स लगा है आप बॉक्स भी अंदर दवाई भी है इखाओ आई सार गुरू है उसके जखमों पे खारी पत्ति चिपका दो किसको कहा अरे रिश्वत खोरी का जखम है उस पे खारी अजय को ठंदा कीजे जाइए पानी ठोड़िए उस पर अटो हाँ खोलो क्या अरे फर्स टेट बॉक्स होलो तो फुल को फुल को क्या अरे इस टो फुल को फुल को अरे अरे कुटता नीच युढाओ वो है अरे को टो कि अ टायर्स ठीक नहीं है। रूल 9B ब्रोकर। यह ओवर्लोड है। रूल नंबर 65 D भोकर। चुक्ता नइप चुआ है यहां पे। वादस में पुत्ता ब्रषुआ था है इसर रून नम्ट पता नहीं पट जेखना पड़ेगा भर्षुपन जिजुँँँँँँट नेशनल्परविट पाट बीनोट शूंट रूल 238 ये प्रोगन अजने के वो है, यहाँ. चायप नुचाँ चायपनी चायपनी यहाँ नुचिक्पक्न मै veterans यहाँ ही थीद अॉचिक्पक्न ङाँ… चायपनी चायपनी अशाएःट क्लास ब्रोकर ये बस अभी के अभी आर्टियो आफिस लेके चलो इस बस का फिटनेस सर्टिफिकेट कैंसल जब तक मेरी इजाज़त नहीं मिलती तब तक ये बस आर्टियो आफिस में बस ये जीजु नजर आते हैं कि ये साइड़ जोना अगर सरकारी गाड़ी का कांच नहीं तूड़ता तो बात अपने हाथ में थी ये बागड़ विल्ला जीजा कहीं मुझे अंदर ना करवा दे तू गवड़ाम गवड़ामाद मैं हूँ मैं क्या करूँ यार ये तो कोई साधी वर्दी पुलिस लगती मुझे पुलिस वाला ही नजर आ रहा है अब आपकान मेरा ठार प्लीज डिलेवरी देने सर आजस्थान में नारियल बेजने सार प्लीज विरा ट्रक छोड़ दीजे सार प्लीज उननिस देदा और निकल लो अच्छा साप सर मेरा क्या मेरा क्या होगा सर रूल इस ब्रोकन मेरे घर में फर्स मिठाई का बॉक्स ओपन थैना विल गीवी टोकन ओके हो जाएगा अरे बात मामनी बात है नहीं टाश जलो दो थोड़ दो और थोड़ दो और थोड़ मत करवा गाड़ा भी छोड़ देते आपकी थैंक यू वरी मज़ सर या जिपग अरभई आपके पिता जी ने हमको पढ़ाया है इसे गुरुद अच्छान है समझ लो कैसे हैं सर अच्छे हमारा नमस्ते कहिएगा उनसे जी जरूए वा उत्तम मान गई बायम आपको अनो मामनी शी तो खेरा भी थी गाड़ी में और फिर भी आपने अपने साले की गाड़ी पकड़ा दी थैंक यू सर भाई आप इमानदारों फेविटिजम नहीं करते हो यह जताने की जरूत नहीं है यह तो हम भी जानते हैं मैंने या पे दस्तकत कर दी हैं आप भी कर दीजे और इनकी ब कांच तोड़ा है कांच इस आप थी एपसलूटली ब्रोकन सर चुर्मानों तो भरना पड़ेगा न सर कौनसी जीप वही जो मैं लेके जाता हूं सर मंदर वो तो गैरेज में है ना तुमने तो बोला था जीप पट्सों रेडियो कर आ जाएगी बिल भी भेजा था दस हजा बात ही है न सर की सर बस के टिकेट बस के टिकेट बसने मिलें लेंगा ने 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 चबाने के डाले थे यहाँ पर कंपनी का दा कंप एक मिनिट क्या है कंपनी अगंडार कर अगंडार कर पिंटिंग प्रेस अरे मेरी नहीं आपकी कंपनी का नाम चल चला चल कंपनी अरे पायल जड़ा देखो तो इस मेंटल डिस ओडर का ओडर पुरो हुआ की नहीं तुम कितना हुआ एक हजार ए फोकट महलिक रानी विच्वे आर्यू टॉकिंग पांच हजार का ओडर था यहां भी कंसेशन टिकेट पांच हजार उसका बिल एक हजार वेट देई बात आपकी आधी खोपड़ी में और यहां जाधर टाइम पास किया ना तो प्रिंटिंग तुने टिकेट दिया था उसे याद नहीं तो यह याद कर उसने टिकेट लिया था तुझसे शायद नहीं अरे तुछ कंडेक्टर है कि जमेला तुझा कुछ भी याद नहीं है टिकेट प्लीज मेरी चेकिंग क्यों मेरी इमार जी निगालो निगालो टिकेट निगालो पूरी भरात तो पापा मम्मी भाई बहन कौन कौन कहा कहा बैठा है दिखाईये मैं पुरी बारत लेके आई हूँ आपको कौन बोला तो फिर यह इतने सारे टिकेट यह सब मेरे हैं एक कल का एक परसो का पूरे हफ़ते के इकठे करीदे क्या पिछले हफ़ते के हैं इन में से आज का दे यह थे कहा है आप इनने तो दिये नहीं अरे सुंधर भी क्या हो में इनजर नीचे मल पीछे टाइपlect कन्या टिकेट सीधर प्रिंटिंग प्रेस से ही लाती है अपना पासो का ओडर था पासो खुद के भी बना डाले रोज एक एक पत्ती निकाल के हमें बेवकूप बना रही है क्या बक्ती हो आप मुझे चोरी का इसाम लगा रहे हो मैं जो भी काम कर्थी हो जो भी अकाद है मेरी मैं असी गिर्यों हरकत कभी नहीं कर सकती बस रोगो कर से मैं इस गंदी खटारा बस में पहने रखूंगी तुम इस खटारा के लाइक भी नहीं हो तुम हवाईजाज करिदो हवाईजाज उस पर चलो है मेरा एक काम है आपके पास हम लोग किसी और का काम अपने पास नहीं रखते आप जा सकते हैं मजाग नहीं समझते जी बताइए क्या काम है जी मैं आपकी बस में धंदा करना चाहते हूं लाइफ इंस्वरेंस कर सर और मेरे धंदे के लिए पब्लिक टांसपर से बेतर कोई जगह हो ही नहीं सकते किसी भी बस में बैटो सच मुछ लगता है जुन्दकी का कोई भरोसा ही नहीं और उसी डरावने मुकाम पे अगर मैं पैसंजर्स को बीमा सुरक्षा योजना के बारे में बताता हूं तो कोई भी विचारशील घदा ये पॉलिसी लेने से मना नहीं कर हो सर्पोड़ने से अाफिक और पॉलिसी ढारक को आपकी बस में कुछ होता है तो आपका कमिशन डबल लेकिन जब मैं दुआ आ कर रहा हूँ है के मेरे कि साथ कुछ नहों आप दुआ कर रहे होंगे के एकुछ हो तो कि छो कुछ भी हो इसलिए कुछ हो इसलिके नहीं हो सक हावा में मज़े मारा नहीं सबकी सुरक्षा की गरंटी को लगा मुझे अगर मारो हो गया अब बचाई क्या अरे बहुत कुछ बचाई का ऑग अज Candice कब की इस को और जञतिकी सुरक्षा करा ने कि ऊदो पो इंड़रेंगें तो हम जानेक्त पूर्स मुझे झर मुद पारेंगे ने उसको के लिदे करवार कम झाएगी इंशुरेंस की पेपर कहा है बसके नहीं है क्यों बीमा भाएगी नहीं क्यों हो गए चुप्टी सारी चाबिया उस लड़की के हाथ में वो हमें बचा भी सकती है वो हमें बेच भी सकती है कि खिलाने फिलाने से भी कुछ नहीं होगा है और भी खाएगी खाएगी ही तो कितना खाएगी यह भैस लाक दो लाक कम से कम तो चुपकर राइजा कुछ नहीं होगा यह कंजिशन वाली नहीं यहां पर एड्मिशन क्यों ली अपनी एक्सीडेंट वाली कहा है लैंजी सिस्टार यह बस एक्सीडेंट हुआ था वो प्रेशन का है वो रही यह है वही है पैर फ्लेक्शर है स्कानिंग करना पड़ेगा ऑपरेशन भी हो शायद है आप उनके पती है नहीं उनके परोसी हैं कभी-कभी उनकी देखवाल करत मैं नहीं खेलूँगा आप जाईए हैं से रेसे तो आजाओ यह हमारी किस्मत के अकाई के उपर लिखी हुए है जब कदम रखते हैं फिजल जाते है अब पाला ही पढ़ना था तो यह इस लेडी घरगिट से पढ़ना था मुझे तो पब्लिक मैड लगती है लाल बत्ती ग लगकर आगया आख लगई नीद में चलने की विमारी है कुछ हमारी जाने पड़ तू भजरंग बाण चला और यह बता मैं करूं क्या मेरी जानुक खत्रा है मुझे पहले हवा मुछाला अब पातानम गार देगी है पबलिक मैं माफी चाहता हूं मैं फुटास गोली खाता तेरे को आल दा बेस्ट टेक एर हाटी कॉंक्रिशलेशन क्यों मेरी के शादी हो रही है इसकी साहा फिट करना हो वहां फिट कर दे मैं चला फिट कर वाना फिट कर दे लड़की है कि स्कुरू है गोड़ इवनिंग मेरा पैर गया काम से मेरी तो जिन्दगी बरबाद हो गई आप क्यूं मेरी पीछे पड़े हो आप और वो आपका डैमेजर मैंने कंसेशन क्या मांग लिया उसने मेरी इंसल्ट कर दी मुझ पर मुझ पर चोरी का इंसाम लगाया मैंने कसम खाई थी कि मैं आपके बस में कभी नहीं चड़ूंगी तो आपने आप नपने ज्राइवर से कहकर मेरा एक्चिएंट करवा दिया यह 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 जूटी बात है आप तो मुझे प्रेम चोपड़ा बना रही है एक्सिडेंट ली हुआ था अगर एक्सिडेंट मैंने करवाया होता तो इतना खर्चा की उठाता मैं आपका ना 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 उस दिन के जगड़े के बाद मैं आप पर बिल्कुल भरोसा नहीं कर सक आप देखिए मजाग की बात नहीं है इत डिवाली होली जयनती विमारी बैंक होली इसके बास साल में दिनी किते बचते हैं और वह भी आदमी अगर कोट कचरी में गुजार दे तो बुड़ा पाना तो पक्का है लेकिन आपके साथ नी होगा इस बात की फूल गरंटी है इ क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क करने कोशिच करते हैं इसलिए तो बोल रहा हूं अपस में इप्टा डालते हैं कोट पे जाकर क्या चील की तरह चलाएंगी मैं आपके साथ हूँ ना मैं आपके साथ इंसाफ करता हूँ आप क्या कर लेंगे आप आप मेरे परीवार की पूरी जींमि दारही लेंगे आज से आपका परिवार मेरा व आगे बुली है आज से यापकी तीन टांगे बुली है अनुन अपके पतीबेश्यलता है इस जे जैसी हं तब तो यह बिल्कुल छोटी फैमली है मैं बिल्कुल समाल लूगा बेफिकर रही है तो मैं यह समझू कि यह था होगे आप सबको समाल मैं सम्हाल लूगी डोंट वरी आप सर्वो सबका कर्चाओं सबका कर्चाओं सुनिये मेरे लिए जड़ा चाय बना के लेके आए प्रीज आप साली ब्लैक मेलर कि परेशान हो जो जाए परस्ट एम सेकंड एंटार लिए तो पंचर हो गए सेकंड एंटार लिए तो दुकान वाले को 35,000 रुपे देने पड़े उसके बाद एक्सिडेंट हो गया कि अरे एक्सिडेंट ही होना था तो तुम्हारे जीजाओं में से किसी एक का होता दोनों को बसंतिलाल के चेरा दिखा देना चाहिए था जादा मत बोलने तो बसंतिलाल को तेरा चेरा दिखा दूआ दोनों जीजा है मेरे जीजा के भीजे क्यों पट रहा है बगर अड़ी मज़ाग कर रहा हूं। मालिक मेले की तैयरे शुरू होगी। तुमाय गया करो। छमिया की तरह नाचू। नहीं गुरू। अपको पताना भूल गया तरा वो मेले वाले लोग है न। चंदा मांगने आये थे। मतलब आजया बजला है। एक फूख उनको भी मारनी है नहीं मालेक मेला मतलब पैसे का रेला यहां का 56 गनपदी एकदम फेमस है बहुत लोग दर्शन के लिए आएंगे बस स्पेशल परमिट निकालना पर फिर से परमिट अरे मालेक रात दिन बस ठसा ठस भर के चलती स्पेशल परमिट होगा ना तो क मेरे को हरी पत्ती ने मिलती ना मैं गयरने बदलता हूँ अरे पसंथी लाल एक बार मेरे पाँ पैसा तो नहीं दो पिर तुम लोग देखो मैं करता क्या है पहले मेरा देना क्या बूला यह क्या बूला मैंने सुराई नहीं फिटीक है आँ अर्णादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादादा ल स्ड़ और दो दो दे लिए इंद दो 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 दोरीर कोँptions झाल झाल हुआ हुआ झाल झाल कर दो लेखरों अपराओंग टूजदी ना करें लेखरों लेखरों के लिएरे जाएंग आया है पर बहुत समय बाए दबाए के समाई हुई है यह क्या बात में जी एक अ कुछ नहीं ऐसे दुपटर ठीक कर रही थी तुम्हें क्या कर रही हो मैंने तुम पर भरोसा किया और तुमने अब तक फूटी कॉड़ी भी नहीं चुकाई वो गनपती के मेले चल रहे थे यह पर एक मिनट की फूरसाथ नहीं मिल रही थी हॉस्पिटल से डिस्चाज होने के बाद मेरे पास घर जाने के लिए एसी टैक्सी के पैसे भी नहीं थे तुम तो मेरा सारा खट्चा उठाने वाले थे ना यह क्या तुम सुन लिया और तुम सुनो तुम घबराना मत अगर कुछ भी होगा ना तो मैं समाल लोगा यह लड है उस दिन तुम भूल गाए जब मैं अस बदाल में थी पूतार और इन्होंने इन्होंने कहा तक कि मेरे पूरे खांदान कभी ख्याल लखेंगे कहा था कि नहीं हाँ मैंने कहा तो कब रखेगा उसके मरने के बाद शुब शुब बोलो दीदी पहले एक जूटे आदमी से म तो समझे रहे इसके खांदान वाले सब ठीक ता गया और ऐसी कोई बात नहीं है और तुम दुनों मेरे कांदान के बारे में कुछ बोला तो तो कियो बोलेंगे उन बेचारों का कसूर है सोरा कसूर बाश का है क्या बख्वास कर रहे हैं बार-बार कि मेरी मा तु मास समझत मैं बच्ची हूँ लड़की होस्पटाल बता ही नहीं अरे बाबुजी को पता चलेगा तो क्या सोचेंगे अम धेरे में रखा वह भीस्ती पकने मुझे भी मैं चुप नहीं रहूंगी एक लड़की की मेरे सामने जिंदगी बर्बाद हो जाए यह मैं बर्दाश्ट नहीं कर अब ढरे तु टू जा अंदर इस पास और मेरे रोज के दवाई और इंजर्शन का कचा हजार रुपया है था तु पासो और पाड़ जा अरे नहीं है यह डापास कर दो अन्दर और मेरे बस के बिसनस अच्छा चल रहा है तो पैसे आने बाकिए जैसे आ जाएंग तेको प वादा वादा करता हूं मैं तेरों को पैसे देदूंगा अब तो भगा तेरी धन्नों को अरे पहले वो कमीना कंड़क्टर आएगा तभी तो गाड़ी लेगी और देखो जिसको जल्दी है वो जाए पदिया तरफ है अरे पुजारी जी अब आपने हरी लाल को देखा क्या यहां तो सबलाल हरी के है तुम ने जो माथे पती का लगाता है हाथों में धागे गले में तामीज पहनता है सीदा सा हाथ जोड़ू कंड़क्टर राम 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 नाम मतलोश हरामिका पीकर कहीं पड़ा होगा पर यहां हरी लाल आया था यहां पर हमेशे आता था लेकिन कुछ दूनों से नहीं आया कहता था कि नहीं नौकरी लगी है अब उससे कहां नूड़ू यहां पर माई है वैसे उसकी एक है अरट अब पहन जी ए एक टेक्सी लेकर आये थे और दोनों निकल गए सुबा- इस इस देखते हैं अब कुछ पता चला कुछ लेंदेन बाकी था ना इन पिज्टो मेंने का पगार लेने आया था और लेकर गया इतना लेंदेन तो हुआ है दिपक मैं कलेक्शन की बात कर रहा हूं मेले का पैसार टिकेट का पैसार दस दिन का गल्ला नहीं उसका हिसाब तो वह आज देने वाला था क्या हुआ हुआ हरी लाल हरी लाल वह है ही नहीं ता है वह है वो उसको बार बुलाई है सुबाई यह भी आये थे लेकिन वह घर पर नहीं है देखिए आप उसको छुपाने के कोशिश मत कीजिए और जहां पर भी हम लोग उसको ढूड़ निकालेगा है तो चुकर क्या उसने कोई गलत काम किया है है जी नहीं गलत काम तो हम लोगों ने कि है जो उसको लौकरी देदी बगर जान पचान के बगर किसी डिपॉजिट के अरे हम भी मजदूर आदमी मजदूरों की मुश्किल समझते हैं उसके धरम गरम के ठीके पर भरोसा क्या कर लिया कि उसने हम कोई टीका लगा दिया कितनी ताक में बैटेवे थे हम लोग कि यह तो उससे करदारों के पैसे चुगाएंगे और वो हरी दाल सारे पैसे लेकर भाग गया उससे कह दीजिए कि वो दुनिया में कहीं भी जाकर छुपकर बैठा है वो उपर वाले की नजर कैद में वो उसको माफ नहीं करेगा अरे हरामी ने नाक कटवा दी इस उमर में यही स पैसा नहीं निकाल कर फेक दे अरे कंप्लेट तो लिखवानी पड़ेगी ना यार वही तो सोच रहा हूं मैं उसके बुड़े माबाब को देखा उनके हाल को देखा हमारा तो पैसा गया है उनका तो बेटा ही फरार हो गए हाँ पुलिस कंप्लेट कराएंगे तो क्या होग तकली तो बुड़े माबाब को हुगी बेटा तो क्या है बदा बारेगा तरणाटन उसकी पुराई की सजा उसके बुड़े माबाब को नहीं दे सकता पहले वीचारे धलान पहले मैं उनको धक्का की दूँ ए तेरा दिल बड़ा है लेकिन दुनियादारी दर्या दिली नह तो जाला नहीं तो अंधेरा तो ही आरे वो लोग दोनों तो इसी ताक में बैटे हुए कि मुझ खोलू और वो लोग अला बोल दे के घर बेच दो और मेरी मुझकिल यह हो गई है कि मैं किसी अपने को मुझ खोल के बोल नी पा रहा हूं कि मुझे पैसे की जरूरत है मेरे अधेरा नहीं है मैं मांग कर रहा हूं तुस्से मैं तो बता रहा हूं बोल रहा हूं और तुस्से तो पैसा मेंने हक से मांगा था लेकिन मेरा बैट लग देख पे तुझे लोटा नीप अबे साथ चलतो सही तू मेरा ब्रदर है मेरा छोड़ मेरा अमरीका जानना मतलब हूं इंगलिस सेखो अरे चड़ती पतंग की डो रहे रहे तो यहां कॉनसी पतंग लहरा रही है हूं को ताई घारी दोनों की कंड़क्टर सा ना मिले इसको दो मिलके धोएंगे जितनी जल्दी हो सकेगा चुका दुआ सा है कंड़क्टर मिलने की दुकान होती तो कितना अच्छा रहता है कंड़क्टर मिलने की दुकान होती तो कितना अच्छा रहता है कंड़क्टर मिलने की दुकान होती तो कितना अच्छा रहता है कंड़क्टर मिलने की दुकान होत उसके बाद बनेगा क्लीनर पूरी वसका कीचर साप करेगा और हम पे उच्छा लेगा यह कैसी बाते करें हाँ ठीक ही कह रहा हूं मैं समालो बचालो वरना पूरी सोसाइटी में हमारा फैमिली स्टेटस ब्रोकर ना कर वक्त खोटा नहीं कोई काम छोटा गर है लगन तो जिया हो जाए मगन चल चला चल चल चला चल आगे तू बढ़ चला चल जो हुआ उसे भूल जाओ आगे बढ़ो बिटा भाबुजी आज से रोज रोज घर आना नहीं होगा कभी कभी बस की रखवाली के लिए स्पॉर्ट पर रुखना भी पड़ेगा ठैक्यू मेंचिन नॉट बाईयो और बहनो चल चला चल कंपनी के साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है और पते की बात यह है कि मैं बसका मालिक इस बसका कंड़ेक्टर बन गया हूँ अब यह सब क्यों हुआ और किसलिया हुआ यह सब लंभी कहाणिय में आप लोग को बाद में सुना वाई फिलाल आप लुगों का स्टाप क्या है किराय कितना है खुद बाखुद इमान्नारी से के अंदर इस बस में कितनी और पुलीस कॉंस्टेबल है इस बस में हम डीसीपी की बेटी की साधी में जा रहे हैं मेरी तरह से मुबारक बात बोल देना सलाम बोलना आप लोगा है महालक्षमी मैं आपका नाम नहीं आपके बस्टॉप का नाम पूछ रहा हूं यह बस्टॉप पढ़िए इसको यह क्या क्या तुमने हमने मजदूरों के लिए बहुत कुछ किया है अपना धरम समझ कर आप किस मसले की बात कर रहे हैं शैतान की दूआ से तुम्हारे और मेरे बीच में सिर्फ एक ही मसला है वह पुलिस कंप्लेंट का अरे तुम्हारा आदमी मुझको चुना लागा कर भाग गया और मेरे ही खिलाफ कंप्लेंट कर डाली कंप्लेंट तो मुझे करनी चाहिए पैसे का मेरा नुकसान हुआ है लगा के क्या रखा है क्या लॉजिक क्या है इसके पिछे उसूल क्या है मगर याद रखना एक बात मैं छोड़ूगा नहीं किसी को लेकिन अब मुझ खोलना आपके हित में नहीं है पुलिस कंप्लेंट आपके खिलाफ है एक मजदूर पर जूटा इल्जाम लगा कर उसे नौकरी से निकाल कर मानसिक कश्ट दिया है आपने उसे चोटी बात नहीं है ये पुलिस कंप्लेंट में तो यहीं दर्ज है इसलिए शक की निगा आप पर जाती है तो कागस पर कुछ लिख दिया तो क्यों कैसा चुड़िया पुलिस के सामने लिखवाने से बात पक्की तो हो जाती है न कानून है समझे आप हां मुझसे पहले कंप्लेंट कर सकते थे आप लेकिन ये मौका तो आपने कवा दिया तो आप संभल कर कदम पढ़ाना और संभाल कर जबान चलाना आज के बाद संभल कर तो तुम रहना मिश्टर सेंग कानून कोई बच्चों की दौड नहीं है कि जो पहले आगया उसको प्रॉफी वाफी मिल जाए और यह जो यह कानूनी तीरचे दाव पर लड़ रहे हो ना तुम याद रखना इस अच का तीर जो है ना यह सीधे घुश जाता है कि अपाराण तूम दो जाए तो और! झाल टू! है कि एर शारी शारी मेरेक फेल जुड़ा रहा है तो युड़ा चैनल पेल मुझे ने प्रोक्षा ने उला जे थी त्हुम मुझे काश एसा हुता कि प्रेक टाइम पे लगा हुता अहरे लेकिन आप वीज शड़क पर स्टेच वाप लिवटेरी बन क्यों खड़े हो Statue of Liberty लेकिन अमेरिका हमें जाना है कि आपको बस लेके जाओ कि क्या अमरिका अरे हम साइकल्स जाएं लेकिन सड़के बीचों बीच खड़े हो नहीं क्या खुजली आपको एक खुजली मस्टर ये मेरा काम है उस तिन मेले के दौरान मैंने इतने इशारे की पाट ये शीणी 놓ानी तो फिर लोगों को अश्रीफ लेकिने अकी बातころ बिताईए वह दूप की अंदर नहीं कर दबाएं तेडंग अभी लोग आपके दर्शनаем के लिएक विस व्यों 1डवत ब्रूक आपकी बस जब पंपर ऎिजल धी तो बुना है क्या गुना है बस पैसेंजर से भरी हो गुना ही है समझा देखे जीजू मेरी बात है ओ मैं तो भूली क्या था क्या आप तो काम करते समय जीजू होते ही नहीं है तो आप जो कोई भी है आप जबर्दस्ती बाल की खाल मत उतरी है आपके कहने के वेड़े से हम लोगने बस के चार टार कंडक्टर विदाउट बैंडक्टर विद सा यूनिफॉम सेक्षेन नाईंटी ब्रौकन के वाैपर अभर कम आत्लब ज्यांते हो हां खतनाक जैला साप गबर्धार है3000 वायपर हैने सब्लौ locking जया रोते रोते चलता है कि त्रीताल जबताल में नाचता है अरे जैसे भी चलता है बारिश का मौसम नहीं है आपको वाइपर से क्या सरोकार है हां दो दो वाइपर है एक खड़े जंग लग गया है और दूसरा खड़े खड़े टेड़ा हो गया है क्या प्रॉब्लम क्या है वाइपर की? I understood. रूल नंबर सिक्स्टी फाइफ, सेक्शन ओ प्रोकर. मुझे अभी के अभी वाइपर्स चाहिए. क्यों खाएंगे क्या? शाड़ाप! I will charge you. ए बसंदी लाल, जाकर वाइपर लाकर इंके चश्में पर लागा ताकर इनको अपनी दुनिया साफ साफ दिखाई दे. देखा, तुमने मेरा परसनल इंसल्ट किया है. शम्भावी नहीं है. आप तो प्रफेश्श्णल टाइम के ओपर परसनल होते ही नहीं है. तो अफिर परसनल इंसल्ट कैसे होगी? मैं फाइन मारूंगा! फाइन फाइन मारो या ताना मारो आपके चाहते हैं कि हम लोग सड़क के उपर आजाएं हम लोग सड़क के उपर आने के लिए तैयार नहीं है जो सेक्शन लगा ना लगाईए ओके ओके यह तो वही है दुबारा मुंबत दिखाना हा तो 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 इस पर भरोसा करें ऐसा नहीं पैंट सिलाने के गए और वहां पर पैजामा से दिया इस प्यक्तर के लाबा कुछ चारा भी नहीं है देर थ्री इसकी कैची कापती है देर फोर इसकी ग्रहक कम है देर फाइब कि आंकि दो खुद की मूग की लाइए उखडिया दूने भी कंड़िकटर के ऊण के यूनिफाइं सिलाना है पैसा हमारा कपड़ा debating आपका और तुमारा है अधे घंटिक पीछे क्यों पड़ा है अधे बात है अचैंजोंने भेज़स एक ने यह घंवान भी में अगन रिक तुने उसके साथ अर देखो उसकी हजार कच्रा बातों में एक बात तो सही थी ने कि अधिक्टर का ड्रस होना ची नहीं वह भी धाल मार के गया है तो पूरे दिन में अब थोड़ी दुबारा पकड़ेगा एक दिन में सिर्फ एक बार ने एक दिन नहीं आज बर की बात कर द कि अधिक्टर अब चलों मुझे कपड़े उतार ने बात कर रहीं अप अरे कपड़ों की गथ्री ऊपर से धोबन हो अच्छा मेरी दुलाइं मत करना मेरी मां है बाए है अब कहां चोट लगी है यहां कैसे अना हो ऑ है और कहां जाओंगी प्रिंटिंग सोंग भी नहीं रहा और मुझे तुम से कुछ काना है अरे उससे पहले मुझे तुमसे कुछ कहना 야 मेरे जो लेकिन तुम्हारी किसमत लाजवाब है और मेरी किसमत उसका तो जवाब ही नहीं अगली हफ्ते मेरे मामा की लड़की की शाड़ी है मुझे कम से कम एक सिक्का तो देना होगा अलो उतना तो दे ही सकता हूं है क्या बात करती हो सोने का सोने का पिर रोजी रूटी का इंतिजाम करना है बैसाकी की वज़े से मेरा घुमना पिरना बंद हो गया है मेरी सहीलिया कहती है मुझे कपड़ी का शोरून पूलना चाहिए मैं जगह कैश काउंडर पर बैठी रहूंगे और काम होता रहेगा लग कर दो परिवार के दैनों चाहता हूं उसके तुमारे मेरे और बहुत सारे लेकिन उपरवाला मेरी ज़ए द्यार रखे वैसे निकाल निकाल कर मैंने कुछ निकाला यह निकाल कि इतना निकाला यह रख लो अभी ओ भाई साब बस निकाला टाइम हो गया हां ठीक एटीक नि नोट है दूसरे हाथ में इंसानियत को रखियो वरना आप में और उन जानवरों में कोई फर्क नहीं रहेगा तो पर बन्वारी साब बन्वारी साब ट्रेस रेडी है यह नहीं है तो क्या ड्रेस बेच खाया आइमें ड्रेस बेच पी अरे नहीं वह बेड़े लेगी इस त्राइक करने के लिए तुम्हारी बेटी को ले गई लेकिन तुमको पैसे अड्रोंस दिये थे ना तो तो मैंने कहा था कि शाम को आकर लेकर जाओंगा आथि नहीं तुम्हारी तार रेती है वह वह चलो चलो बात करतें चलो चलो चबन प्राश में तो बहुत ज्यान है यह तो सीधा नहीं कि अचिछ ज़िए नहीं सीधा चलन शराब पिता हो ना मैं बहुत जादा आज तो पर में यह ना दुगान पर आज आज यहां रहती है आज तो ने यह तू चल रही है हाँ चल रही है तो तो अचल रही हाँ चल रही है तो यह आपके कौन लगती बेती तो इसकी तांग धराब नहीं है तो इसकी तांग नहीं आप मी खोबने हराब है अरे इसका तो बस से एक्सिदेंट हो गया था आखाँ बसका एक्सिदेंट हुआ था टांग में चोड आई थी फिर दो ती दिन अस्पताल में शुट्टी बना के आ गई है लेकिन इसका कोई ट्रिटमेंट तो चल रहा होगा कोई दवा दारू अरे इसकी दवा बन मेरी दवा चालू है चलू तो नहीं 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 आप एक काम कीजिए आप मेरा कंड़क्टर ड्रेस यहीं ले आई है कि अचानक अगर मैं आपके घर आगया ना तो आपकी बिटिया को अच्छा नहीं लगेगा बहुत शरीफ है ना बिचारी बहुत ज्यादा शरीफ नहीं नहीं मैं तो कहता हूं बहुत ही जरूरस से ज्यादा शरीफ है यह जाई आई सुन दिपक सुन रुक रुक सुन सुन तू पेड मत गिन आमखा सीट वीट इंजिन विंजिन टायर वर्स सब कुछ अपनी जगए पे है बस की लाइट चालू है जुगनू चालू है मतलब बस में जुगनू हो शायद एक जुगनू के इतनी लाइट नहीं होती है क्या माल बाइट मैंनर्स काम जुगनू का है देख मैं राओं तुझा तकलिफ हो रही है तो आधे गंटे पाद जाना उन्होंने एक गंटे के लिए कहा था किसने काउपले है सी ओ यू पी अली कपल एक मेल एक फीमेल अबे तुने तेरी तो भुद्धी द्रश्टों की भुद्धी द्रश्टों की जिवाब पर शराब चड़ गई है और इंसानों को छोड़ूंगा है नि मैं अबे घर के आटियों ने पहले ही मेरे नाक में धमकर रखा है गाउं की पुलीस पकड़ लेती तो मेरी नाक जाती पट्टिया चरा के लिए अंदर बालो बाहर निकलो रुकाबट के लिए खेट है अधिश्ट चल्दी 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 निकलो अधिश्ट तो में यहां क्यों आ गई तुमको तो घर पर आराम करना चीए था चोड़ी की स्कूल की फीज देनी है घर पर बैठे रहने से क्या होता मेरी तो जिन्दगी बरबाद हो गई मैं यह सिल्सिला ही खतम कर देना चाहता हूं हमेशा के लिए नहीं मतलब मतलब यह कि यह तुम्हारे हिसाब किताब में जो हेर फेर है न मैं उसको हमेशा के लिए हमेशा के दी घर बैठी! बैठी अ viewing जम्हारी है? अलति! ईसके भगल तोंनाा चलना फिरनर बड़ा मुष्कील हो जता हो theo नौत, यह बंबूará के लेगता है.. साज बताओ, जब भी मैं तुम्हारी बीमारी के बारे में सोचता हूँ ना, मुझे बुखार आ जाता है, मैंने बड़ी पुश्टाच की, तब जाके ये जानकारी हासिल हुई है, कि ये, ये अच्छा नहीं है, क्या? तुम अपने साथ बहुत बड़ा खत्रा मोल ले रही हो, कौन, किस नहीं कहा? नहीं, उनकी सुनके मैंने ये फैसला ले लिया है, मुझे जल्दी है, मैं ज़रा, सच का चेहरा, कील और मुहासो का होता है, लेकिन आज, आज तुम्हें ये सच सुनना पड़ेगा, डॉक्टरो तुम्हें जाएगी, तब नहीं आएगी, वो बनावटी वाली, बनावटी वाली, बनावटी वाली, इलता मसली लगती है, चलना फिरना उटना बैटना, इंडिन टॉयलेट, वेस्टन कमोट, सब कुछ पॉसिबल है, अब, and I will tell you with the new technology, आज कल डॉक्टर लोग ऐसे तुम्हें देखी थी नहीं, नाशनल आवार्ड मिस करोगी, कितनी अच्छी अक्टरेस है तुम, अरे तुम, तुम हिरोईन बन सकती हो, मैं हमारी फैमिली डॉक्टर सा इलाज करवा लोगी, आप बस पैसे देते रहे ना, एक लाख रुपए दोगा, दॉक्टर को, तुम आता हूं, और चावी ना पर्स में डाल के लेकर आता हूं, अरे यह पैसा के लेकर जाओ, किसी और को बेवकूब बनाने के काम आएगी, दोड़ना है तो नैशनल रेस में दोड़ो, दिल्ली मुंबई मेरिथेन रेस में दोड़ो, पहले तुम्हारे पिणाजी पदाने किस गम में पी जाते हैं, उनको एक और मोका मत दो पीने का, कि तुम अमूह बिंगो, मैं जी हूँ या मरू तुम्हें क्या फर्क पढ़ता है? तुम्हें कुछ हो गया है, मेरा चाहोगा. खर्जा तो मुझे उठाना पड़े है, न तुम आपको क्या है, व्हाना निकाल लेती है, और आ एक जो तुम्हारे हर जूट को संच मैं लेता कि दूकान बंद ओने तक बोफी सेट के दूकान पर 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 उसने मुझे कुछ भी नहीं दिया कि फिर बोला तुम मुझे पहले का पासा को थे में तुम्हे डालचावर और तेल दूंगा अभू पैजक भाग ना कुंट कि यृश ये जो कि दृवत बोलू कर ऐसने रिविंगा है तु पहुक्स कि दूंगा ना. तुम्हें थोड़ी तकलीफ देना चाहता था जो घर में है वो कम है क्या बेशर्मी के लिए लेकिन भी भूक लगी थी वचलस खुले होए हैं लेकिन वे होटल में खाना पसंद नहीं करता घर का खाना पसंद करता हूं और हो सके तो अधर वालों के साथ खाना पसंद करूंगा अब कि हमदार्दी की कोई जरूत नहीं है आप प्लीज जाओ यहां से दीदी बापू बापू अब इसको हमदार्दी मस्ते बाजना भलाए बसके बाड़े का पैसा बात में देदेना मगर इनको अस्पितार ले जाना बहुत ज़रूरी है कि अ जब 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 जब्यू摩्ट हुआ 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 थैंक यू लेकिन अब तुम जा सकते हो मेरे लिए ये रोज का है देखो तुम इस तरह मुझे कटी-कडी रहोगी ना तो किसी दिन सब्जी समझ कर तणका लगा दूँगा और एक दिन में तुम्हारी चोरी क्या पकड़ ली कि तुम मुखडी रहती हो हमेशा चलता है जिन्दगी है लेकिन मुझे बढ़काने वाला वो वकील था तुम्हारा जीजू दिरे-दिरे मुझे समझ में आया कि मुझे लंगडा घोडा बना के तुम्हारे साथ चत्रंच का खेल खेल रहा है वैसे मुझे भी तुम्हें चेलने में मज़ा आ रहा था और पैसा तो समझ लोगी गुजारा बाबुजी के कपड़े काटने से नहीं हमारे पेट काटने से हो रहा है वैसे यह बाटली वाला बाबुजी बाटली में उत्र है कब से साथ साल हो गए दीदी को कसरे हुए ओ आम सारी पढ़ाए करना चाहती थी दीदी लेकिन बाबुने विदाई कर दी उनकी जबर्दस्ती और फेर उनके ससुराल की मांगे इतनी पढ़ने लगी कि कुछी महीनों की थी मनी जब दीदी ने तो तब से तुम्हारे बाबुजी ने खुद को माफ नहीं किया समझ सकता हूं आजकल उनके दिल का बोज मैं हूं इन जम्मदरियों की वज़े से मैं शादी नहीं करना चाहती ऐसा उन्हें लगता है और तुम्हें क्या लगता है जार क्यों शादी के नाम से डरती हूं मे मेरा भी हाल दीदीजे साना हूं अरे तुम मिन्दास बैंड बजवा बारात का अगर तुम्हारा घर राशन से दिल खुश्यों से और गोध बच्चों से ना भर दू तो मेरा भी नाम कि टो मारोगी तो नीहीं कुछ है तुमने मैं जो पहले क्या दिया थे कि तुम्हारी तरफ नजर उठाकर ना देखूँ तबसे मैंने अपने दिल को मेरा मतलब के नजरों को बहुत सब्लावरा और आज देख लिया तो क्या हुआ हुआ मैं भी तुम्हारी तरफ देख रह और ऐसे ही देखती रहूंगी हमेश्या देखो तुम कह रही हो तो फिर मैं अकदम उठा रहा हूं मेरा मतलब है कि अपनी नजर उठा रहा हूं तो मैं इस बात को पक्का समझू है पक्का अब देखो भी मेरी तरह कि अची कर्से अची कर्या यह देखो आए इस संत्रा बारुपी अधर चाल एधिपक टपक कि अची अधिव के पाख किया हो यह क्या हो व्हें है और न तू बाबाल मा चाहिए वो कुछ गड़बड लिख्या है वह यह ने हरी लाल को देखा प्रांबराण कि पर रोगा अस्तिर दिख तो चेल इसकी अब गला चोर, साले मेरे पईसे लेके भूगिया तेरे को तो मैं ए तुमा लटने आक्यूबै नाम है तेरा हरी, करता है चोरी हम माब इतने शरीम है और बेटा टपोरी अब तुझझे अब इसको में मार की नओ कभी से ने, मार आए मेरा दिवाग संप का हुआ है, मैं सोच रहा हूँ ये पसंती लाल और ये ये थो लोग हो तो में लाल भाग क्या का क्या चटक या तेरे चकर में बागके दैखा तो के में जए मारो गए? पागलोगा तू तू तेरे से इतने पैसे लिए में तू पैसे ने लिए तू मारते अबे तू मुझे को लड़ा तू उसको पागए तू दोला उसको क्या है? क्या है? युनियन ने एक फैसला किया और मुझे उस पर फिसलना है अब चो बात मेरे और पुलिस के बीच में है तो टो ये यूनियन ये बीच में आकर दया क्यों करना चाहती? आपने खरिलाल को बेरहमे से पीटा क्या लगता है आपको? कि हम लोग चुप बैठेंगे चुपी साथ लेंगा पीटा नहीं मैंने हम लोग जो बजार जाते हैं तो सब्चेब जी खरीदते ना थेले में बस उस थेले की तरह उठा दिया था खैर जो हुआ सो हुआ अब यूनियन की मांग है कि आप हरी लाल से माफी मांग लें उसे तंखा दें हर जाना भी दें और उसे नौकरी पर वापस रख लें बस इस किसम की बेतुकी मांगे मांगने के लिए ना आपको चौक के उपर सम्मान मिलना चाहिए इसका अंजम ठीक नहीं होगा अच्छा साप की फुपकार देखकर के जो भी मुझे खोलने लगे अब क्या एक्टिंग कर उडरने की एक्टिंग करने की सुर्वत नहीं पड़ेगी ओका मिलेगा तुम इस बार कुछ भी करने से पहले यह सोच लेना कि इस किसम का दियोगा हर मौका दिवार पर फेकी हुई गेंद की तरह है जो लोटकर तुम ही पर वापिस आएगा जिनदाबार भाई जिनदाबार दाना शाही नहीं चलेगी मसंदी राल जी हौल मुझागे निकल लो डस्ता एटोमेडी क्लिर हो जाएगा ने यह का मुस्रियों गभी यह मैंभी इस्यू इनियन का मिमबर हूं रोज का उट्णा मेंट है खेलिः नहीं चलेगी नहीं चलेगी ताहरा शाह नहीं चलेगी पत्टी की पगड़ी बांदी बिखाने के लिए जैसे तुने इसको इतना धुना है ऐसे बना इतला की एमोर चले कर आगे ए या निर्मल कुमर साहब मालिकों की ताना शाही का जवाब हम मजदुरों को देना ही पड़ता तो आप हैं चल चल के मालेक हाँ और कंटेक्टर भी हूँ मास्टर ओमकार्णाजी के बेटे दीपक जी मिस्टीपक मैं यहां का लेबर ओफिसर हूं मजदूरों के लिए काम करता हूं लेकिन कुछ मालिकों की परिशानी अभी समझता हूं और मेरा एक्स्पिरिंस कहता है कि मालिक और मजदूर के बीच अगर इस तरह के हालात बहुत लंबे हर्से तक बने रहें तो इशूस बहुत ज्यादा कॉंप्लिकेट हो जाते हैं और सुलिशन मिलना बहुत मश्किल मैं सुलाह कराने की कोशिश कर सकता हूँ आपको कोई परिशानी बिलकुल नहीं बलके इस जंगल राज के अंदर अगर आपके बात करने से कुछ मंगल हो सकता है तो इससे बढ़िया हमारे लिए कुन सी बात गजंदर बही रोना है निर्मल साहब माले किला परवाई के वज़े से चोर कोई पैसे पे डला मार गया और क्या बिलकुल गलत बात है सारा का सारा कलेक्शन हरीलाल के पास था मेरे पास फूटी कोडी भी नहीं थी जारा कलेक्शन इस बात पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल है दीपक क्यों और चोरी के बाद इन्होंने नौकर को ऐसे काम से हटाया जैसे खेत में घुसावा धोर डंगर सब उल्टी बाते कर रहे हैं आप हरिलाल मेरे याँ से काम छोड़कर चला गया मैंने हरिलाल को काम पर से नहीं निकाला समझे इसा सच हमारा सच जूट पूछी इन से हरिलाल पे इन्होंने हमला किया था या ये भी जूट है दस गबाप पेश कर सकता हूं नर्मल साब मैं बार सुन चुके ये राम कहानी कोई गधा भी यकिन नहीं करेगा निर्मल साब बिल्कुल सच बोल रहा है आप इनसानियत और शराफत की राम कहानी के ओपर कभी कोई गधा यकिन कर ही नहीं सकता जबाद संभल के चार पैसे चेब में आजाने से कोई बिजनेसमन नहीं बन जाता बिजनेस का सेंज दोना चाहिए अबे तू कदर कर अपने इस रंग के किसी भी रंग का गमचे अपने कंदे के ओपर डाल लेने से कोई भी निठला आदमी लेता नहीं बनता अब्जा तू उसके लिए कुछ सोच के अंदर गैराई होने चाहिए कोई नितिक कुछ उसूल के अंदर विश्वात होना चाहिए दीपाग बात करता है थोड़ा अराम से सर मैं इस नेता के बच्चे से एक बात पूछना चाहता हूं कि तेड़ी मेडी सडकों के पर कभी दिन रात बस चलाई है इसने कभी कोई बोजा उठाया है कभी जंता से ठसाडस भरी हुए बस कि अंदर कोई ठीकिट काटी है कभी मज़ूरी की नहीं है मज़ूरों का नेत यह लेता लेता वाला लेता है आपने हमें यहां बुलाया किस लिए जूते मारने के लिए अच्छा तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए इसे मज़ूर का समान करना ही होगा हरीलाल से माफी मांगनी होगी उसे तोबारा नौकरी पर रखना होगा तब तक यह मोर्चा हटे काम बंद कर देना यह बार ठीट नहीं है सिंग इनकी कंप्री ने दो चार चुले जलाने के समयदारी उठाई है और तुम लोग आग बढ़काने में लागे हो अब यह बताइए अब हमारी तरफ है या इनकी अब लेबर ओफिसर है या मालिकों के ओफिसर हां सिंग हर आद के साथ हम सभी को माल लेनी चाहिए यह बत सच है कि हरीलाल पैसा लेकर भग गया लेकर इसने कहा इसने एक घरीब मजदूर पर बिना सबूत के इल्जाम लगा रहे हैं आप पहले मुझे शक था लेकिन अब यकीन हो गया है कितने पैसे देकर खरीदा इसको माइंड यू त पाकिंग, कैंटिन, लाइसेंस, पामिट हर मुकां पे तुमारे कट्स होते हैं मैं तुम्हारा पंगा मेरे साथ हैं इन पर वार क्यों कुलते हो हैं मैं यहाँ पर खुले दिमाग से आया था लेकिन मैंना यह देख लिया कि सुला का संगीत जो है बहरों के कानों में बजना नामुमकिन है इसलिए आज से इस विशे के उपर मेरे भी दर्वाजे हैं बंद है दिपक तुम आप कुछ नहीं कर सकते आप बैठिये आपकी नियत में खोट नहीं है खोट इस कुरसी के अंदर है बलके इस कुरसी में भी खोट नहीं है एक शर मैं इस किसे को अपनी तरह से निप्टा हुआ कुछ भलाई भी करूँगा और जरूरत पड़ी तो धुलाई भी करूँगा मलिक शाही मलिक शाही M.E.M.U M.E.M.U करेंदर भज्या करेंदर भज्या कारी धुए में कार्बन ज्यादा छोड़ रही है मेरा शक है P.U.C. गडबने अभी तो चेक कर आगर सर्टिविकर लिया था उसका यहां कोई लेना दना नहीं है लेना देना इसलिए नहीं है क्योंकि आपकी दिल्चस्पी लेन देन में वरना टांग उठाकर टायर खराब करने वाला कुट्टा भी बोल सकता है कि टायर नए है और पैचेस इसले पड़े हुए क्योंकि गाड़ी सड़क के अपर नहीं गट्टों के पर चलती है और यह भारत है यहाँ पर चुहा अतिल चट्टा गाय बकरी भिकारी कोई भी फर्स्टेट बॉक्स के अंदर गुश सकता है और यह वाइपर के साथ आपने यह जबदाल और किसी कोटे से ट्रेनिंग लेते हैं क्या अब अब यह जबाब तो आपको देना पड़ेगा यह मिठाई के डब्बे सोने के सिक्के यह नोटों के गट्टी इसका कोई भिलसमाल का रखते हैं कि नहीं घर के अंदर यह जीजा साले कि रिष्टे का लिहास नी होता ना तो घर का बेदी मैं भी अच्छा बन सकता हूं कि अधाट तो सुन्दर भाई तो सुन्दर भाई तो सुन्दर भाई सुन्दर भाई हम यह बस आज आर्थ को यह खड़ी नहीं कर सकते हैं चापी में तो हटा किया तुम ने मुझे बता कर यह बड़ा जोखिम भरा काम किया है तुम यूनियन के आदमी हो पकड़े जाओगे कही कि नहीं रहोगे यह का मुझे करना पनेगा सुन्दर भाओब अर्ट खुड्छाएफ टीजाएफफ टूजए यॉभ्छाएफ खुड्छाएफ टीज़िक टूख बच्छाएफश्छ वर्ड्छाएफ टूजफड़िक टॉश्ज़िक टॉणश डघ्ट टॉब्छ best लुड्छाएफ नएषिर नग्परेल बाउ पिरो कि झाल से आधे कि नवड़ को और दो एके लाँ कि तया से लाँ जाल से लाँ परो कि ऩाल जाल जूब थेयुब कर दो इपक, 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 यहां मत बैठो, वो लोग घर पे भी हमला कर सकते हैं, हमें चलके कम से कम घर सेफ करना चाहिए, यह सौले बहुत कमीने लोग हैं, यह कहीं जाके कुछ भी कसली होने दूँ आगे तो, देखो, देखो, क्या हर्मला के गाए यह गुट में, कबरा मत तुम लोग, हम, आगे, क्या करके दम लोगे तुम हाँ, इसमें मेरा कसुर नहीं है, इंट का जवाब पत्थर नहीं होता, ऐसा मत करो बेटा, वो बेटा ही क्या बाबुजी, जो अपने पाप पे उठावा हाथ न तोड़ दे, इसमें मेरी बात सुनते जाईए, पुलिस नहीं यहाँ फोन किया था, आपको ढूंड रही है, ढूंड रही है, क्यो ढूंड रही है, जिनको ढूंड ना चाहिए, वो तो देश में बड़ी इज़त से घुम रहे है, बस कर, बस कर, अब हमें क्या पता, तुम बाहर क्या धंडे करते हो, क्या हरकते करते हो, लेकिन मैं इतना ढूंड के साथ कह सकता हूं, यू हाँ ब्रोकन दर्ला, आप अपना मुह बंद रखें, अरे क्यों मुह बंद रखें, भाई साब, आप जो कुछ भी कर रहे हैं, भूगत ना तो हम सब को पढ़ता हैं न, ये देख रहा हैं, क्या हारा क्या है बोलो, देख दुबे संभाल रहे हैं झाल झाल जाल झाल लेकिन उल्टा इन्होंने हम पर ही हमला कर दिया सर और सर इससे पहले भी इन्होंने कई बार हमारे साथ जगड़ा किया सर हम कसम कहा के कह रहें सर उस राद दीपक ने मारधा शुरू की तो फिर हमने भी हाथ उठा दिया लेकिन बचाओ के लिए और फिर बस कंडम हो गई जब मिस्टर सिंग हमारे हॉस्पिटल में आए उनकी हालत बहुत खराब थी और उनकी जान को भी खत्रा था मिस्टर दीपक वैसे भी घुसेल इन्सान है योर आउनर मारधार पे उतराना धंकाना ये इनकी पहली और स्वाभावी प्रतिक्रिया होती है यह है हरिलाल के माता पिता का एफिडेविट और मुझे तो इतना मारा के बस पुछो मत मुझे ड्रायवर बसंतिलाल को बाद बाद पे धंकाते रहते दी मैं तो सिर्फ इनका घर करीदना चाहता था वो भी अच्छी कीमत पर बड़े प्यार से राजी खुशी लेकिन हमनों ने गुंडे भेश दिये मुझे धंकाने के लिए कि मेरे जीजाओं को भड़काना बंद करो किसी के निजी मामले में दखल देना ठीक नहीं ये मैं भी समझता हो लेकिन एक बस माली की हैसियत से मिस्टर दीपक का अपने पैसेंजर्स के साथ सुलूक कैसा था इसका एक नमुना बेश करना चाहता हूं मतलब बात करते थे तो लगता था कि कुछ अच्छा नहीं है मर्थ चात बोलके छोड़ दिया लेकिन एक दिन तो अचालब मेरा हाथी पकड़ लिया कितने जगड़े होते थे इनके आट्यू ओफिसर से ऑफिसर की गाड़ी रुकी नहीं कि जगड़े चालू पैसेंजर गय तेल लेने एक बार तो आट्यू ओफिसर की गाड़ी की क्रास तक तो ड़ाली इनों और वो शरीफ ओफिसर इस अदालत में गवाही देने के लिए नहीं आना चाहते क्योंकि ये दीपक उनका साला है दीपक को हो नहो उन्हें इस रिष्टे का लिहाद सरूर है एक और बात ये दीपक के दूसरे जीजा जी वकील है और ये सोचने वाली बात है कि एक वकील जीजा अपने साले का केस क्यों नहीं लेना चाहता I think ये दीपक आपको कुछ न कुछ तो बोलना ही पड़ेगा अब मैं क्या बोलो सरकार कोट में आकर तो मुझे पहली बार ये मालू पड़ा है कि सच बोलने के लिए सच काफी नहीं होता है उसके लिए सबूतों कोई जरूत पड़ती है और ऐसा सच जो सिर्फ दो आदमियों की बीच हुआ हो उसको तो भगवान भी साब इतनी कर सकते ये धोबन, ये हरिलाल, ये बिल्डर, ये मवाली ये कारे करता जिनने मेरे घर में काफी तोड़ फोड़ की मैं चाहूं तो इनके इल्जाम पलड़ कर इनके पर दो गुना लगा सकता हूं दिखाओ, किसी को उसके चार पाऊं जो है, मैंडप के चार बंबू नजर आते हैं तो किसी को उसकी पूछ जाड़ू मेरे दुश्मनों की चुपती हुई महती महपत उनको चार गुना जादा शहर से लेकर जंगलों तक दोड़ा दोड़ा कर दी जाएगी तब जाकर उनको होश आएगा लेकर उसके लिए मुझे आपको सारी बाते जो है, सारे किस से पूरे बताने होंगे घर के, शहर के काम के, बस के देख लिया आपने अपने लाट प्यार का नतीजा उसकी वज़े से इस सुम्र में भी क्या-क्या सहना पर रहा है आपको सुनली अब आपउजी, सुनली आपने अरे वहाँ खड़ी-खड़ी मूँ क्या देख रही हो, लाव, अलमारी की चाबी लाव मैं आफिस का किराया, दे मारताओ, मालिक का मूँ पर आपके लॉकर में पैसे कहा है, बैंक से निकलवाने पड़ेंगे आप क्यों निकालेंगे बैंक से पैसे, जो करें वो भुकता है देखा बाबुजी, देखा आपने, अगर आपने ये मकान बेच दिया होता है, तो आज ये नौपत नहीं आती अरे, चार पसे हाथ में होते, चार घर में होते, चार मुठी में होते, लेकिन नहीं, आपकी जिद, आज तक आपने कभी हमारी कोई बात नहीं माने, क्या करें, अपने ही दांट, अपने ही होंट, मंद करो ये नौटन की तुम दोनों, अभी भी मेरे कंदों में जोर है, इ एजाज़त दे लेबर ओफिसर निर्मलकुमार यूनियन लीडर सिंग और तीपक के बीच मेने सुलह कराने की कोशिश की यह तब की बाद है यूर अनर सिंग ने मुझे बेहाथ उठाया मुझे इमार ने चला था वो लेकिन तीपक ने शुरूख लिया लेकिन तीपक की समझदारी और एमानदारी से मैं इतना प्रभावित हुआ यूर उनर कि एक लेबर ओफिसर होने के बाद भी मैं एक मालिक की तरफ तारी करने चलाया और यह दूसरी अर्जी वाले साब कहा है बस डेवर बसंदी लाल खरावी तो है सरकार मेरे मालक में लोग दिमाग से काम लेते हैं यह दिल से दुनिया से उलचते हैं वस यह खरावी है जब गुसा होते हैं तो गुसा होते हैं जब प्यार करते हैं बड़ा ख smoothie है इन्साने साब बिलकुल कच्छे पक्याउब की तरफ लेकिन वो जानता है कि जब यह भाणके तब भी हमारी गलती थी और जब यह प्यार करते थे तब भी हमारी गलती थी अरे मेरी और हरी लाल की तो कई गलती ओप इनूने मामूली डाँ टेपट करके हमको रफादफा करके माफ कर दी आज तक तो मैं सिंग साप के डर से खामोश रहा और मैं यह भी जानता हूँ कि शायद इन से पंगा लेना मुझे भारी पढ़ सकता है लेकिन इस शरीफ इंसान की इंसानियत लगन और मिठास मुझे आ तक खीश लाई और आज मैं यह तमाम हिम्मत को जोड़ के बोल सकता हूँ यह सिंग यह हमारे मालिकी बस को तोड़ा, मुझे को बालने की कोशिश की और यह साथ साथिश सी साथ प्लानिंग थी तो कि मैं अपने किसी कामसिल यूनियन के आफिस पो गया वह मैं ने देखा सिंग अपने जूनियस के साथ बढ़के प्लानिंग कर रहा था साथिश कर रहा था मेरे साथ को तकलिक देने के लिए साथ अदालत ने इस मामले को इंसानियत के जजबे से देखने की कोशिश की है ठोस्थ जबूतों की कमी दोनों तरफ से थी और फैसला लेना मुश्किल काथ लेकिन न्याय की शुरुआत कानूं की किताबों से नहीं सद विवेक से होती है इस अदालत ने भी वही कोशिश की है अदालत दीपक को एक इशारा देती है दुनिया मेरे साथ भला करेगी क्योंकि मैं दिल का भला हूँ ऐसा मान कर चलना गलत है क्योंकि सांड जब चलके आता है तो वो सामने वाला आदमी शाका हारी है या मासा हारी ये नहीं देखता गजेंदर सिंग ने दीपक पर जो जान लेने के इल्जाम लगाये है अदालत उन्हें बे बुनियाद मानती है और दीपक को बे कसूर ठहरा दी अरे ये तो नहीं से भी ज़्यादा नहीं लग रही है ये आपने इतना खर्चा कैसे किया ये इतने पैसे कहां छुपा कर रखे थे आपने कुछ पाया कुछ खोया अब अपना घर सिर्फ अपना नेरा कई लोगों का आशियाना बन गया है घर भीजती है क्या मुझे घर नहीं तू चाहिए क्योंकि कोई घर तेरे दिल जितना बड़ा नहीं हो सकता मरते वक्त क्या कमाया कितना कमाया ये सब हिसाब लगाऊंगा या तेरी ये खुशाल आखें देखकर शांती से मरूंगा ऐसा क्यों बोलते बाबजी हाँ तुम सोचते हो मेरी सबसे बड़ी दौलत वो अपनी कमायी से बनाया हुआ घर है नहीं बेटा मेरी सबसे बड़ी दौलत तो तुम हो तुने मेरे लिए बहुत किया है थोड़ा मुझे करने दो कितनी यादे बसी हैं उस घर में यादे घर में नहीं दिमाग में बसी हैं ऐसे मुकाम आते रहेंगे एक बात याद रखो जहां सवेरा हो वहीं बसेरा होना चाहिए जहां सच्चे रिष्टों का बसेरा है वहीं सवेरा है हाहाँ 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 हाह कर दो कर दिंद बिटी तुम्हें टिकेट लेने की क्या जरूरत है आज से ये बस तुम्हारी और बस का मालिक भी तुम्हारा आओ जी बनी तुम्हारा आओ बनी तुम्हारा आओ मनी के अलिए हाई यहाँ यो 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 देखेंगे होगा जो फिर से कोई धमाल करते हैं चलना चलना कमाल करते हैं चल चलना चल कमाल करते हैं यॉषर जो थे याँ विद्वान चलना करते हैं जब से मही है मनी से निगाहें हनी में पोला है फ्हाला के बाहें जब से मिली है मनी से निगाहे हनी में बोला है फैला के बाहे कम रखे क्यों मजबूर जी बाशाओ हुजूर जी बाते कल प्यार की प्यार में इदूर जी प्यार से खुद को निहाल करते हैं चलना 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 कमाल करते हैं Talk to me while we do it, Talk to me, Talk to me, Talk to me, I'm praying Talk to me, you're my baby, What would you, What would you, What would you, What would you Talk to me, Talk to me, Talk to me, Talk to me हम का दुगाबत है तुमसे यो क्यारी अब ना रहेंगे किनारी किनारी क्या कर दिया हुजूर जी आया हमें कुरूर जी अब ना जाना छोड़के जाना ना हमसे दूर दी क्यों हमसे बहके सवाल करते हैं चलना चलना कवाल करते हैं हनी भी है, हनी भी है, हनी भी है मनी भी है, हनी है, दिल में ठुदा ठंठनी भी है या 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 यो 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 देखेंगे हो गादो फिर से कोई धमाल करते हैं चलना चलना कमाल करते हैं